भारत में विभिन्न संस्कृतियों का समावेश होने के साथ साथ आस्था का भी बहुत बड़ा केंद्र है। इसलिए यही कारण है कि यहाँ हिंदू देवी देवताओं के कई छोटे, विशाल और ऐतिहासिक मंदिर स्थित हैं। भारत में हर गली मोहल्ले में आपको मंदिर देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा आपने दिल्ली में स्थित अक्षरधाम मंदिर के बारे में सुना होगा और शायद देखा भी होगा, लेकिन क्या आपको मालूम है कि गुजरात में भी एक अक्षरधाम मंदिर है? यह उतना ही खूबसूरत है जितना दिल्ली में मौजूद अक्षरधाम मंदिर है। तो चलिए आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से गुजरात में स्थित अक्षरधाम मंदिर के बारे में बताने वाले हैं, जिसके बारे में जानना आपके लिए ज्ञानवर्धक होने के साथ साथ रोचक भी होगा। हम पहले गुजरात के गांधीनगर के बारे में जानेंगे। गुजरात में साबरमती नदी के पश्चिमी तट पर स्थित एक खूबसूरत शहर गांधीनगर में घूमने के लिए कई खूबसूरत पर्यटन स्थल हैं। गांधीनगर में न सिर्फ देसी पर्यटक बल्कि विदेशी पर्यटकों की भी अच्छी खासी भीड़ देखी जाती है। एक समृद्ध ऐतिहासिक विरासत के साथ इस स्थान की अपनी विशिष्ट संस्कृति के कारण एक महत्वपूर्ण पहचान है। यह न केवल गुजरात की राजधानी है बल्कि गुजरात और भारत दोनों में एक महत्वपूर्ण पर्यटन केंद्र भी है। जहां एक ओर आप साबरमती संग्रहालय में भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों के जीवन के बारे में जान सकते हैं, वहीं दूसरी ओर आप विभिन्न राष्ट्रीय उद्यानों और झरनों का भी आनंद ले सकते हैं। अक्षरधाम क्या है? पूर्ण विराम। अक्षरधाम का अर्थ है ईश्वर का दिव्य निवास। यह भक्ति, पवित्रता और शांति के अनंत स्थान के रूप में प्रतिष्ठित है। नई दिल्ली और गांधीनगर में स्वामीनारायण अक्षरधाम एक मंदिर है, भगवान का निवास, पूजा का एक हिंदू घर और एक आध्यात्मिक और सांस्कृतिक परिसर जो भक्ति, सीखने और सद्भाव के लिए समर्पित है। क्या है अक्षरधाम मंदिर का इतिहास? गुजरात में स्थित तेईस एकड़ में फैले इस अक्षरधाम मंदिर का निर्माण बी ए पी एस के प्रमुख स्वामी महाराज ने करवाया था। यह गुजरात का सबसे लोकप्रिय और सबसे खूबसूरत मंदिरों में से एक है। इसके अलावा यह भारत का पहला अक्षरधाम मंदिर है जो गुजरात राज्य के गांधीनगर शहर में स्थित है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके बाद ही दिल्ली में अक्षरधाम मंदिर का निर्माण किया गया था। इसके अलावा मंदिर को बनने में पूरे तेरह साल लगे। यह मंदिर उन्नीस सौ बानवे में बनकर तैयार हुआ है, जिसमें छह हज़ार मीट्रिक टन लाल बलुआ पत्थर का इस्तेमाल हुआ है। इस मंदिर को बनने में पूरे तेरह साल लगे हैं। साथ ही इस मंदिर की संरचना लगभग ग्यारह हज़ार कारीगरों ने मिलकर खड़ी की थी। आपको बता दें कि यह पूरा मंदिर पांच प्रमुख भागों में बांटा हुआ है। यहाँ कई खूबसूरत मूर्तियां भी रखी हुई हैं। इस मंदिर के सात एकड़ में है हरित उद्यान है, तो वहीं मंदिर के अंदर नीलकंठ और सहजानंद प्रदर्शन हॉल है। मंदिर खुलने का समय सुबह नौ से शाम आठ तक का है। अगर आप गुजरात में हैं तो इस मंदिर को जरूर देखने जाएं।
यहाँ आपको देखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। कैसी है अक्षरधाम मंदिर की वास्तुकला? अक्षरधाम मंदिर काफ़ी विस्तृत जगह पर फैला हुआ है। इस मंदिर की ऊंचाई बत्तीस मीटर, लंबाई तिहत्तर मीटर और चौड़ाई उनतालीस मीटर है। कहा जाता है कि इस मंदिर के निर्माण में कहीं भी इस्पात या सीमेंट का इस्तेमाल नहीं किया गया है, क्योंकि इस मंदिर का निर्माण छह हज़ार गुलाबी बलुआ पत्थरों से किया गया है। अक्षरधाम मंदिर में एक दिव्य अभिषेक मंडप है। चलिए क्या है यह खंड में अभिषेक प्रार्थना की पूर्णता के लिए एक देवता का अनुष्ठान स्नान है। पूजा और मंत्रों के उच्चारण के बीच उपासक भगवान स्वामीनारायण के युवा योगी रूप नीलकंठ वर्णी की मूर्ति का अभिषेक करते हैं। इसे एक निर्धारित शुल्क पर पर्यटक कर सकते हैं। अब प्रदर्शन खंड के बारे में जानते हैं। प्रदर्शनियां तीन बड़े हाल में प्रदर्शित की जाती हैं, जिनमें से प्रत्येक में एक अनूठी प्रदर्शन शैली होती है। शिक्षा, सूचना और प्रेरणा का स्रोत, कला, विज्ञान, संस्कृति और आध्यात्मिकता का संयोजन है। ये प्रदर्शनी कलात्मक रूप से मंत्रमुग्ध करने वाला, वैज्ञानिक रूप से तेजस्वी, सांस्कृतिक रूप से आगे बढ़ने और आध्यात्मिक रूप से ऊंचा होने के कारण प्रदर्शनियां अद्भुत वातावरण बनाती हैं जो दर्शकों को प्राचीन भारत में ले जाने में सक्षम हैं। इस प्रदर्शनी के दौरान आप एक सिनेमा हॉल में भगवान स्वामी नारायण के बारे में भी संक्षिप्त जानकारी मिलती है और सांस्कृतिक नौकाविहार भी इसी प्रदर्शनी में शामिल हैं। चलिए Sat-Chit-Anand वाटर शो बारे में जानते हैं। यह एक मल्टीमीडिया वाटर शो है। पैंतालीस मिनट का यह शो हृदय को छू लेता है। यदि आप अक्षरधाम मंदिर जाएं तो इस शो को जरूर देखें। पूरे भारत में इस तरह के शो बहुत ही कम होंगे या तो नहीं ही होंगे, इसलिए इसे जरूर देखें। Sat-Chit-Anand वाटर शो नौ साल के लड़के नचिकेता की एक उपनिषद कहानी के माध्यम से भारत के आंतरिक प्रकाश के प्राचीन रहस्य को प्रकट करता है, जो मृत्यु के देवता यमराज का बहादुरी से सामना करता है और उससे वह ज्ञान प्राप्त करता है जिसने भारत को बनाया है। ज्ञान की भूमि। सत्तर फीट ऊंची पानी की स्क्रीन, पानी की विशेषताओं, कई आग के गोले के साथ पानी पर फैलती आग, शक्तिशाली लेजर, सभी दस पॉइंट दो सराउंड साउंड सिस्टम द्वारा बढ़ाए गए। यह एक आध्यात्मिक संदेश के साथ एक अनूठा मनोरंजक और शैक्षिक शो है। क्या है अक्षरधाम मंदिर में खास? अक्षरधाम मंदिर गुजरात के सबसे खूबसूरत मंदिरों में से एक है, जो पूरे भारत में अपनी विशाल वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है। अक्षरधाम मंदिर में पूजा करने के अलावा आप गुजरात की संस्कृति और व्यंजनों का भी लुत्फ़ उठा सकते हैं। यह शहर अपनी हस्तशिल्प कलाओं के लिए भी जाना जाता है। हालांकि गुजरात में और भी कई विशाल मंदिर और शिल्प वास्तुकला के लिए जाना जाता है, लेकिन यहाँ मौजूद सभी मंदिरों में अक्षरधाम मंदिर सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है।
यह व्यापक रूप से अपनी खूबसूरत पत्थर की वास्तुकला के लिए जाना जाता है, इसलिए यह भारत का सबसे बड़ा मंदिर है। इसके अलावा में अक्षरधाम मंदिर में कई हाईटेक प्रदर्शनियां हैं जिन्हें देखने के लिए टिकट लगते हैं। बच्चों के खेलने के लिए मंदिर परिसर में कई तरह के गेम्स हैं। इस मंदिर को बनाने में लोहा और सीमेंट का इस्तेमाल नहीं किया गया है। मंदिर परिसर में photography, videography, mobile, camera, radio या कोई अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरण ले जाना निषिद्ध है। आप कोई खाने की चीज़ भी नहीं ले जा सकते हैं। बैग और अन्य सामान आदि अंदर नहीं ले जा सकते हैं। अक्षरधाम मंदिर में सूर्य प्रकाश के सात रंगों के प्रतीक रूप सात अश्वों का अनुपम सूर्यरथ और चंद्र की सोलह कलाओं के प्रतीक रूप सोलह हिरणों का अद्भुत चंद्ररथ जरूर देखें। मंडोवर अर्थात अक्षरधाम मंदिर की बाहरी दीवार, इसकी कुल लंबाई छह सौ ग्यारह फुट और ऊंचाई चौबीस फुट है। गढ़े हुए चार हज़ार दो सौ सतासी पत्थरों से निर्मित यह मंडोवर प्राचीन भारतीय नगरादि शैली के स्थापत्यों में सबसे बड़ा है और इसमें हिंदू धर्म के कई महान ऋषियों, साधुओं, भक्तों, आचार्यों और अवतारों की दो सौ मूर्तियां हैं। हरे भरे पेड़ पौधों से सुशोभित इस मंदिर में बड़ी संख्या में लोग दर्शन के अलावा घूमने भी आते हैं। यहाँ पर उद्यानों में बच्चों को खेलने की उचित व्यवस्था है। इसके अलावा यहाँ के सुंदर झरने और झीलें पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। यहाँ की खासियत यह है कि यहाँ एक ही छत के नीचे कला, वास्तुकला, शिक्षा, अनुसंधान और प्रदर्शनियों के विभिन्न पहलुओं को एक साथ देखा जा सकता है। मंदिर परिसर में खाने पीने के लिए कई रेस्टोरेंट भी हैं। यहाँ पूरी सब्जी, स्वामीनारायण खिचड़ी समेत कई तरह के व्यंजनों का आनंद लिया जा सकता है। स्वामीनारायण संप्रदाय का गुजरात में अच्छा खासा प्रभाव है। अक्षरधाम मंदिर घूमने का सही समय। अक्षरधाम मंदिर घूमने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर और मार्च के बीच है, क्योंकि इस दौरान मौसम बहुत अच्छा होता है। कैसे पहुंचे अक्षरधाम मंदिर? अक्षरधाम मंदिर गुजरात के गांधीनगर शहर में स्थित है। आप गुजरात के अहमदाबाद शहर में ट्रेन या बस से आसानी से पहुंच सकते हैं। फिर यहां से गांधीनगर के लिए ऑटो या टैक्सी, बस ले सकते हैं। और साथ में आप गांधीनगर में अडाल स्टेपवेल, सरिता उद्यान, त्रिमंदिर, महात्मा मंदिर, संत सरोवर बांध, इंद्रुड़ा नेचर पार्क की मुलाकात ले सकते हैं। और पूरा सिटी कुदरती वातावरण से भरा हुआ है, जहां पर आपको शांति मिलेगी। दोस्तों, आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर से आपको फ्रेंड को शेयर कीजिए, साथ में सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए। साथ में आपको यह वीडियो में क्या पसंद आया हमें कमेंट करके ज़रूर बताया। धन्यवाद।